Hello friends, welcome to my channel Spirit Education. This is Sujata. Friends, हम vocab सीख रहे हैं। vocab में हम सिनोनिम Antonyms के वर्ड्स कर रहे थे, वहीं से क्लास को कंटिन्यू करते हैं। Let's start. Friends, सभी वर्ड्स इंपॉर्टेंट हैं, इनको नोट डाउन करते रहिएगा मेरे साथ। स्टार्ट करते हैं। डेप्राइव आज का हमारा वर्ड है। डेप्राइव पार्ट ऑफ स्पीच में वर्ब है और इम्पोर्टेंट इसलिए है मैंने सभी वर्ड्स। इसका मीनिंग होता है take something away from someone. Take something away from someone, किसी से कोई चीज़ छीन लेना, किसी से कोई चीज़ ले लेना, उसे किसी चीज़ से वंचित कर देने के लिए वर्ड आता है डेप्राइव। ओके फ्रेंड, उसकी क्या है? प्लीजेंट नेसेसरी, जो उसके लिए बहुत आवश्यक और प्रिय है कोई चीज़ उससे छीन लेना। He claimed that he had been deprived of his rights. He claimed that he had been deprived of his rights. उसे, उसने दावा किया, ही क्लेम्ड, उसने दावा किया that he had been deprived of his rights, कि उसे उसके अधिकारों से वंचित किया गया है। ओके फ्रेंड, उसे उसके अधिकारों से वंचित किया गया है। उसने क्लेम किया कि उसे उसके अधिकारों से वंचित किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं डेप्राइव्ड वर्ब की तरह यूज हो रहा है। I hope आपको क्लियर हो गया होगा वर्ड। और इसका सेकंड मीनिंग देखते हैं, prevent from using something. Prevent from using something second meaning है इसका। हमने फर्स्ट मीनिंग देखा किसी को किसी चीज़ से वंचित कर देने के लिए आता है, और सेकंड मीनिंग है इसका कि प्रिवेंट फ्रॉम यूजिंग समथिंग, कोई चीज़ प्रयोग करने से रोकना। समथिंग यूज, यूजिंग समथिंग किसी चीज़ को प्रयोग करने से रोकने के लिए आता है। जब कोई चीज़ प्रयोग करते हैं उसे रोक देना। The city was deprived of its water supplies. The city was deprived of its water supplies, कि शहर को अपनी वाटर सप्लाई से रोक दिया गया। उसे शहर को क्या कर दिया गया है? वाटर सप्लाई से रोक दिया गया। Okay friend, I hope word आपको क्लियर हो गया होगा और एग्जाम्पल भी। नेक्स्ट वर्ड पर मूव करते हैं। एक्रीशन हमारा नेक्स्ट वर्ड है और ये पार्ट ऑफ स्पीच में नाउन है फ्रेंड्स। एक्रीशन का मीनिंग होता है इंक्रीज। एक्रीशन, एक्रीशन का मीनिंग होता है इंक्रीज, वृद्धि करना, बाय एक्सटर्नल एडिशन, बाहरी जोड़ में वृद्धि करना। ओके फ्रेंड, इसका मीनिंग हुआ इंक्रीज, वृद्धि करने के लिए आता है वर्ड, और एक्सटर्नल एडिशन जो बाहरी जोड़ होता है उसमें वृद्धि करने के लिए आता है। सिनोनियम देख लेते हैं इसके, इंक्रीज, ग्रोथ। इंक्रीज और ग्रोथ इसका सिनोनियम हुए और एंटोनियम हुआ डिक्रीज और लॉस। ओके फ्रेंड, डिक्रीज कहते हैं कमी होना, लॉस खो देने के लिए आता है। इसका यूज देख लेते हैं, the accretion of snow. The accretion of snow कि बर्फ का जमा, बर्फ में क्या हुई है? वृद्धि हुई है, जमा हुई है बर्फ, आप ये देख सकते हैं। और एक्रीशन वर्ड इम्पोर्टेंट है स्पेलिंग एरर के लिए भी, स्पेलिंग एरर में भी पूछा जाता है। ओके फ्रेंड, नेक्स्ट वर्ड पर मूव करते हैं। एक्रू। एक्रू वर्ड आता है, एक्रू, एक्रू न्यू वर्ड है, देखो आप वर्ड अच्छा है और ये पार्ट ऑफ स्पीच में वर्ब है एक्रू। इसका मीनिंग होता है सम मनी, मनी को जोड़ना, मनी को इकट्ठा करना, मनी को जोड़ना, बेनिफिट लाभ मिलना।
ये ई है फ्रेंड यहाँ पर। बेनिफिट लाभ मिलने के लिए और मनी को जोड़ने के लिए वर्ड आता है रिसीव्ड इन रेगुलर, नियमित रूप से प्राप्त किया, जो नियमित रूप से हम प्राप्त करते हैं। Increasing in amount over time, increasing in amount over time इसका मीनिंग है कि समय के साथ मात्रा में वृद्धि होना। ओके फ्रेंड, जो समय के साथ हमें उसका वृद्धि होती है, किसी धन में वृद्धि होती है, कुछ बेनिफिट मिलते हैं, उसके लिए वर्ड आता है accrue, A double C R U E, accrue. Spelling भी ध्यान दीजिएगा। एग्जाम्पल देख लेते हैं। Interest will accrue, interest will accrue on the account at the rate of seven percent. Interest will accrue on the account at the rate of seven percent कि अकाउंट पर सेवन परसेंट की दर से, अकाउंट पर सेवन परसेंट की दर से ब्याज में वृद्धि हुई। क्या हुई? ब्याज में वृद्धि हुई। इंटरेस्ट जो है उसमें इंटरेस्ट बढ़ा, उसका सेवन परसेंट का अकाउंट में उसमें क्या इंटरेस्ट में उसने वृद्धि पाई। एक्रू कहते हैं कि उसकी जो अमाउंट की मात्रा थी उसमें क्या हुआ, इंटरेस्ट में उसकी वृद्धि हुई। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि जब हमें धन में हमारे इंटरेस्ट हमें मिलता है, उसका ब्याज मिलता है, तो हम उसे क्या कहते हैं, उसके में क्या हुआ, वो वृद्धि हुई। एक्रू यहाँ पर हमने यूज़ किया है वर्ड, और देख सकते हैं आप ये वर्ब की तरह यहाँ पर यूज़ हो रहा है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। Little benefit will accrue to the city from the new transport links. Little benefit will accrue to the city from the new transport links कि न्यू ट्रांसपोर्ट, उस न्यू ट्रांसपोर्ट लिंक से शहर को, न्यू ट्रांसपोर्ट लिंक से शहर को लिटिल बेनिफिट, बहुत कम, लिटिल ना की बराबर आता है फ्रेंड्स, लिटिल ना की बराबर आता है कि बहुत कम लाभ मिलेगा, बहुत कम लाभ मिलेगा। हम इसके सिनोनिम देख लेते हैं वर्ड के एक्रू के। टू इंक्रीज, एक्रीशन, अजमेंट। अजमेंट भी वृद्धि के लिए आता है फ्रेंड्स, स्पेलिंग पर ध्यान दीजिएगा, A U G M E N T, augment. To increase accretion हमने ऊपर पढ़ा था, इंक्रीज के लिए जो एक्सटर्नल एडिशन होता है उसमें इंक्रीज होता है। To increase accretion, augment, collect करना, इकट्ठा करना, गैदर, एक्युमुलेट इकट्ठा करने के लिए आता है, जोड़ने के लिए आता है। तो हमने कुछ ये सिनोनिम देखे, अगेन देख लेते हैं। To increase, accretion, augment, collect, gather और एक्युमुलेट इसके सिनोनिम हुए और Antonyms है डिक्रीज और लॉस। ओके फ्रेंड, तो आई होप आपको सभी वर्ड्स क्लियर हो गए होंगे और वीडियो आपको थोड़ा भी अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, लाइक करना ना भूलना और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फ्रेंड्स। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे सभी इसका बेनिफिट उठा सकें। ओके फ्रेंड, और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thanks for watching, take care, bye bye.